तो नमस्कार दोस्तों, आई होप, uh, मेरा आवाज़ सभी को क्लियरली आ रहा है। तो ये वाला जो भी क्लास है, हमें पता है कि हमने Light Reflection and Refraction ये लेसन ऑलरेडी शुरू किया है। 10th CBSE का लेसन नंबर 9 है। इसका एक्चुअली ये लेसन नंबर, लेक्चर नंबर 3 है। जस्ट लेट मी करेक्ट, यहाँ पर मैंने लेक्चर 2 लिखा है, इट्स व्हाट लेक्चर नंबर 3। ओके, ये लेक्चर 3 है क्योंकि, अ, प्लेन मिरर के ऊपर एंड लाइक स्फेरिकल मिरर के ऊपर हमने अलग-अलग लेक्चर्स लिए थे, लेक्चर 1 लेक्चर 2। तो मेरी आप सभी को रिक्वेस्ट है कि पहले जाके वो दोनों लेक्चर्स आप देख लो। यहाँ पर आपको डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक, उस, अ, क्या बोलते हैं उसे, प्लेलिस्ट की लिंक मिलेगी, तो आप वहाँ पर जाके पहले लेक्चर 1 लेक्चर 2 देखो अच्छे से, then you need to come here on the class number और लेक्चर नंबर 3। ठीक, तो, अ, सभी का स्वागत है मेरे चैनल में, Atul Sir, Atul Sir में, मेरा नाम अतुल है। तो अभी इस क्लास में हम करेंगे इमेज फॉर्मेशन, स्पेसिफिकली हम इमेज फॉर्मेशन देखेंगे। Like, uh, whenever we place that object in front of the mirror, spherical mirror, especially in front of the concave mirror, you will get the different type of images even in different size. Okay, उसका स्ट्रक्चर अलग होगा, स्ट्रक्चर मतलब उसका क्या बोल सकते हैं, नेचर अलग होगा, वो रियल होगी, इन्वर्टेड होगी, ये सब हम आज क्लास में करेंगे। ओके, हम रे डायग्राम निकालने की कोशिश करेंगे और रे डायग्राम हम आज पढ़ेंगे। तो आप सभी के पास पेंसिल, वो ज्योमेट्रिक, अ, ज्योमेट्रिकल बॉक्स होना चाहिए। ठीक है, मैं आपको बताऊंगा आपको क्या-क्या रिक्वायरमेंट है। तो चलो without wasting our time let's start image formation by spherical mirror. अब देखो स्फेरिकल मिरर में जो भी इमेज बनती है ना, so it's not like same size की होगी, जैसे प्लेन मिरर में सेम साइज की इमेज बनती है, इट इज ऑलवेज इरेक्ट बनती है। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है, इमेज इन्वर्टेड भी आपको मिल सकती है, साइज कम ज्यादा भी हो सकती है, कभी डिमिनिश मिलेगी, कभी आपको एनलार्ज साइज की इमेज मिलेगी, according to the position of object. ठीक है, अब हमने ना स्फेरिकल मिरर के बारे में बहुत कुछ टर्म्स पढ़े थे लास्ट क्लास में, जैसे कि pole, centre of curvature, focus. तो ये जो भी प्रिंसिपल एक्सिस है इसके ऊपर ऑब्जेक्ट रखने से किसी डिफरेंट और स्पेसिफिक पोजीशन पे आपको अलग-अलग टाइप की यहाँ पर इमेज मिलती है। ओके, तो आपके बुक में भी, टेक्स्ट बुक में यहाँ पर टेबल नंबर 9.1 है, तो वहां पर पोजीशंस मेंशन है, like position of object, then position of image आपको कहाँ मिलेगी, देन साइज ऑफ इमेज क्या होगी एंड नेचर ऑफ इमेज क्या होगी, ये आपको उस टेबल में बताया है। विल रीड इट फर्स्ट, फिर हम उसको ड्रॉ करने की कोशिश करेंगे, हम ड्रॉ करेंगे, आप सब लोग भी मेरे साथ वहां पर ड्रॉ करो। ठीक है, तो समझ लो पहले image formation by spherical mirror में आपको अलग-अलग तरीके की इमेज मिल सकती है, ऐसा नहीं कि प्लेन मिरर के जैसे इरेक्ट एंड वो वर्चुअली हमेशा मिलेगी, देन बाकी जो भी कैरेक्टरिस्टिक्स हमने पढ़े, ठीक है, like we are not going to, uh, that point. So position of image, अब देखो मेरे, मेरे पास Concave Mirror है। ओके, Concave Mirror सबको पता है, ये जो भी मिरर यहाँ पर है, ओके, सो ये एक, एक तरीके का Concave Mirror, ये सबको पता है। ठीक है, तो Concave Mirror में यहाँ पर होगा पोल होगा, लेट्स से यहाँ पर होगा प्रिंसिपल फोकस और ये होगा सेंटर ऑफ कर्वेचर। तो अगर ऑब्जेक्ट इन्फिनिटी पे है, मतलब ऑब्जेक्ट बहुत दूर है, तो हमें एक चीज याद रखनी है कि suppose object is way away from the mirror, then all the rays coming from the object are always parallel to the principal axis.
जो भी लाइट रेज उस ऑब्जेक्ट से निकलेगी तो वो हमें वो पैरेलल कंसीडर करनी है प्रिंसिपल एक्सिस को। तो उस टाइम लाइक उस तरीके से यहाँ पर आपको इमेज मिलेगी एट द फोकस। इमेज कहाँ पर मिलेगी? इमेज आपको यहाँ पर मिलेगी फोकस पॉइंट पर, ठीक है। मैं सिर्फ यहाँ पर एक्सप्लेन करूँगा आपको, फिर बाद में हम नेक्स्ट पार्ट में, इसी क्लास में नेक्स्ट पार्ट में वो इमेज फॉर्मेशन देखेंगे कि वो फोकस पर इमेज बनती है मतलब कैसे बनती है। Then size of the image जो भी होगी वो पॉइंट साइज होगी, हाईली डिमिनिश्ड पॉइंट साइज एकदम आपको इमेज मिलेगी। देन हमेशा याद रखो, अगर इमेज इन प्रैक्टिस में, अ, उनका जो भी रिफ्लेक्टेड रेज है उनका इंटरेक्शन हो रहा है, और अगर image in front of the mirror बन रही है ना, then that is what the real image, उसे हम रियल कहते हैं, और रियल इमेज हमेशा इन्वर्टेड होती है, ये भी याद रखो, ठीक है, ओके। और इमेज अगर पीछे बनेगी, उस सपोर्ट के पीछे बनेगी, तो इमेज वर्चुअल हमें कहनी है, क्योंकि वो जो भी, भी इमेज मिलेगी वो वर्चुअल इंटरेक्शन से बनती है, वो इन प्रैक्टिस इंटरेक्शन वहाँ पर नहीं होता, ठीक है। अब देखो मेरा ना ये यहाँ पर है, इस कॉर्नर में है, तो मेरा और, अ, कैमरा सामने है, तो कभी-कभी मेरा लाइक आई मोशन जो भी होगा ना वो ऐसे हो सकता है, एक यहाँ पर कॉर्नर में जा सकता है, आगे कभी-कभी मैं देख सकता हूँ, ठीक। तो नेक्स्ट है, अगर पोजीशन बियॉन्ड सी है, मतलब ऑब्जेक्ट अगर सी के पीछे आपने रखा तो आपको कहाँ पर मिलेगी, आपको इमेज की position between C between C and F मिलेगी, मतलब आपको जो भी इमेज मिलेगी ना वो ऐसे रियल एंड इन्वर्टेड ऐसे नीचे मिलेगी, यहाँ पर मिलेगी, वो डिमिनिश होगी, कम साइज में होगी। देन अगर आप, आपने ऑब्जेक्ट एट सी रखा, मतलब एग्जैक्टली सी के ऊपर आपने ऑब्जेक्ट को रखा, यहाँ पर रखा, तो आपको एग्जैक्टली सी पर ही उसकी इमेज बनेगी, वो भी रियल एंड इन्वर्टेड होगी, रियल मतलब मिरर के सामने होगी, इन्वर्टेड मतलब प्रिंसिपल एक्सिस को नीचे होगी, ठीक है। देन अगर आपने ऑब्जेक्ट यहाँ पर सी एंड एफ के बीच में रखा तो आपको इमेज जो भी बनेगी, अ, मिलेगी वो, अ, बियॉन्ड सी मिलेगी, यहाँ पर इमेज मिलेगी, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे मिलेगी, ओके। देन नेक्स्ट वन यहाँ पर देखो क्या है, एट एफ अगर आपने ऑब्जेक्ट रखा, मतलब फोकस पे ऑब्जेक्ट रखा, तो इमेज बनेगी इनफाइनाइट डिस्टेंस पर, वो बहुत ज्यादा बड़ी होगी लम-, और बहुत ज्यादा डिस्टेंस पर भी होगी, इसी वजह से यहाँ पर इनफाइनाइट डिस्टेंस पर मिलेगी क्योंकि वो पैरेलल रेज होती है, हम पढ़ेंगे धीरे धीरे। Then between P and F अगर आपने ऑब्जेक्ट रखा तो वो एक ही ऐसी पोजीशन है जहाँ पर आपको, अ, जो भी इमेज मिलेगी वो बिहाइंड द मिरर मिलेगी, विच मीन्स वो वर्चुअल एंड इरेक्ट होगी, ठीक है। तो चलो, तो धीरे धीरे ये सब हम पोजीशंस चेक करते और इमेज फॉर्मेशन भी देख, देखते हैं। अब इसके लिए एक बात याद रखो कि कोई भी इमेज फॉर्मेशन के लिए कम से कम दो रेज का वहाँ पर इंटरेक्शन होना चाहिए, कम से कम कितने रेज का इंटरेक्शन होना चाहिए वहाँ पर, दो रेज का, ठीक है, कम से कम दो रेज वहाँ पर इंटरेक्ट होनी चाहिए। अब वो जो भी दो रेज है ना, okay, you need to, uh, like, uh, draw those two rays from this four special type of rays. आपको वो जो भी दो रे ड्रॉ करनी है ना इमेज फॉर्मेशन के लिए, तो ये दो रे आपको इन चारों केस में से कंसिडर करनी है। तो कौन कौन से यहाँ पर देखो कि first one parallel ray, incident ray देखो यहाँ पर ब्लू वन वो पैरेलल है, और याद रखो इफ सपोज इंसिडेंट रे, ये रूल याद रखो, if suppose incident ray is parallel to the principal axis then reflected ray, reflected ray will pass through a principal focus.
पहली बात, पहला स्पेशल रे, अगर इंसिडेंट रे रिफ्ले-, अ, आपके प्रिंसिपल एक्सिस को पैरेलल है तो रिफ्लेक्टेड रे किसमें से पास होगा, प्रिंसिपल फोकस से पास होगा। सिमिलरली कॉन्वेक्स के लिए भी सिमिलर है, ये है आपकी इंसिडेंट रे जो इनकमिंग रे है और उसका जो भी फोकस है, अब इसका फोकस पीछे है, इसका फोकस कहाँ पर है, पीछे है, तो उसका जो भी आपको लाइट रे पास करना है ना वो पीछे के फोकस से पास करना है, ठीक है, और वही आगे आपको एक्सटेंड करना है क्योंकि ये डाइवर्जिंग टाइप ऑफ मिरर है, ये हमने लास्ट क्लास में किया था, वो उसका डाइवर्जेंस होगा, बट ये पीछे प्रिंसिपल फोकस से जाएगी। तो फिनोमिना है, जो भी रूल है वो सेम है, सेम रूल है। If incident ray is parallel to the principal axis, reflected ray will pass through a principal focus. Okay, अब सेकंड में देखो क्या है, इफ इंसिडेंट रे, भाई ये सेकंड नहीं है, ये थर्ड है सेंटर ऑफ कर्वेचर का, ये सेकंड है। यहाँ पर गलती से वही हुआ था, ठीक है। If incident ray is passing through the focus, यहाँ पर देखो ये इनकमिंग रे जो मिरर के पास जा रही है, ये आपका Concave Mirror है, तो इनमें इंसिडेंट रे जो भी है वो मिरर, मिरर के पास फोकस से जा रही है। तो अगर incident ray is passing through a focus then reflected ray will reflect parallelly to the principal axis. ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस है, राइट, ये आपका प्रिंसिपल एक्सिस है यहाँ पर। So simply when the incident ray is passing through a principal focus, then its reflection will be parallel to the principal axis, याद रखो। और अगर इंसिडेंट रे पैरेलल है तो उसका रिफ्लेक्शन होगा प्रिंसिपल फोकस से। सेम, uh, कॉन्वेक्स के लिए भी मैंने यहाँ पर डायग्राम ऑलरेडी निकाल के दी है, ठीक है। देन थर्ड केस में देखो, ये सेकंड केस है। अब थर्ड में क्या हो रहा है, if incident ray is passing through a center of curvature then it will return back in the same path, मतलब उसका रिफ्लेक्शन सेम पाथ में होगा, वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही पास होगी। ओके, दोनों के लिए अच्छे से देखो कैसा हो रहा है। लाइक, uh, यहाँ पर जो भी Concave Mirror है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से ये इंसिडेंट रे गई, जो इनकमिंग एरो है टुवर्ड्स द मिरर, फिर रिटर्न बैक भी सेंटर ऑफ कर्वेचर में ही दिख रहा है आपको। यहाँ पर भी उसका सेंटर ऑफ कर्वेचर पीछे है तो हमने पास किया, ये पीछे जो भी हमें निकालना है मिरर के पीछे वो डॉटेड लाइन से निकालना है, ठीक है, क्योंकि वो वर्चुअल है, और उसका रिफ्लेक्शन भी उसी के पाथ में हो रहा है, ठीक है। ये थर्ड है। अब ये फोर्थ, फोर्थ में देखो क्या, in fourth if incident ray is passing through a pole, तो पोल से अगर पास हो रही है ना इंसिडेंट रे, तो रिफ्लेक्शन भी उसी एंगल में होगा जितना एंगल उसने प्रिंसिपल एक्सिस को बनाया। तो इंसिडेंट रे ने अगर, अगर प्रिंसिपल एक्सिस को यहाँ पर, ये तो लॉ ऑफ रिफ्लेक्शन है, अगर लेट से 30 डिग्री यहाँ पर एंगल बना है तो वही सेम एंगल में रिफ्लेक्ट, अ, रिफ्लेक्टेड रे रिफ्लेक्ट होगी 30 डिग्री में। ओके, तो ये भी याद रखो। सिमिलरली यहाँ पर भी, ठीक है, मतलब कॉन-, कॉन्वेक्स के लिए भी वही सेम फिनोमिना, अगर वो पोल से पास कर रही है तो सेम एंगल बनाएगी प्रिंसिपल एक्सिस को, जितना एंगल इंसिडेंट रे ने प्रिंसिपल एक्सिस को बनाया हुआ है उतना ही एंगल, अ, रिफ्लेक्टेड रे प्रिंसिपल एक्सिस को बनाएगा, ठीक है। यहाँ पर 30 बनाएगा ऐसा नहीं, अगर वो इंसिडेंट, अ, रे, अ, what I can say 60 degree बना रहा है तो रिफ्लेक्टेड रे भी 60 डिग्री ही एंगल बनाएगा, ठीक है। तो इनमें से आप कौन से भी दो रे यूज करके डायग्राम निकाल सकते हो, रे डायग्राम बना सकते हो, ठीक है। चलो तो हम ना हर एक पोजीशन के लिए रे डायग्राम यहाँ पर बनाना सीखेंगे, आप लोग अच्छे से ध्यान दो। अ, अगर आपको ये ऑल फोर रूल्स और स्पेशल टाइप ऑफ रेज आपको चाहिए तो एक काम करता हूँ मैं ना यहाँ पर वो पॉइंट्स मेंशन करता हूँ। चलो फर्स्ट, सो फर्स्ट पॉइंट क्या है आपका, if, if incident ray is passing, और simply write if incident ray is parallel to the principal axis then reflected ray will pass through principal focus. ये बात याद रखो अच्छे से, ठीक है। मैं काम करता हूँ ये फोर पॉइंट्स अच्छे से लिख सक, अ, अ, यहाँ पर लिखता हूँ, तब तक मैं ठीक है। चलो तो मैंने यहाँ पर, अ, जो भी चार रूल है और सिंपल थिंग लाइक रूल नहीं बोल सकते, वो एक्चुअली बिहेवियर ही है लाइट का। तो देखो अगर इंसिडेंट रे पैरेलल है तो प्रिंसिपल फोकस से पास होगी, अगर इंसिडेंट रे प्रिंसिपल फोकस से पास हो रही है तो उसका रिफ्लेक्शन पैरेलल होगा। देन थर्ड है अगर वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास हो रही है तो वो ट्रेस बैक सेम पाथ करेगी, ओके, उसी में से ट्रैवल करेगी पीछे। और अगर वो पोल से ट्रैवल कर रही है तो जितना एंगल प्रिंसिपल एक्सिस का एक्सिस से इंसिडेंट रे ने बनाया उतना एंगल रिफ्लेक्टेड रे प्रिंसिपल एक्सिस से बनाएगा, ठीक है। चलो अब हम धीरे धीरे हर एक पोजीशन के लिए, मतलब इस टेबल में, इस टेबल में जितने भी पोजीशन है ऑब्जेक्ट के लिए उत-, उन सब पोजीशन के लिए हम, अ, लाइक इमेज फॉर्मेशन सीखेंगे, हम्म, ड्रॉ करेंगे हम। चलो ठीक है। अब इसके लिए आपको क्या, आपके पास क्या हो-, होना चाहिए, आपके पास एक करकटक होना चाहिए, मतलब जो हम, जिसे हम राउंड निकालते हैं, ओके, कंपास भी बोल सकते हो आप, हमारे लैंग्वेज में इसे करकटक बोलते हैं। देन, अ, नेक्स्ट आपके पास क्या होना चाहिए, आपके पास पेंसिल होनी चाहिए, शार्प पेंसिल होनी चाहिए। देन आपके पास एक स्केल होनी चाहिए जिसके ऊपर अच्छे से मार्किंग हो, अच्छे से मार्किंग दिखती हो, ठीक है। हम्म, इतना काफी है, फिर इरेजर वो सब बाकी लगेगा। अब देखो पहला पोजीशन क्या है, ऑब्जेक्ट एट इन्फिनिटी। ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, इन्फिनिटी। अब इसके पहले आपको वो Concave Mirror आपको अच्छे से निकालने आनी चाहिए। तो उसके लिए क्या करना है, पहले एक हॉरिजॉन्टल लाइन आपको खींचनी है। हम्म, पहले क्या किया मैंने, एक हॉरिजॉन्टल लाइन खींची, ठीक है। देन आपको क्या करना है, देन आपको उस हॉरिजॉन्टल लाइन पर एक पॉइंट लेना है। लेट्स से मैंने एक पॉइंट लिया, ये वाला, सी वन, उसे नाम दे दो सी, ठीक है। फिर एक चार सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लो स्केल में, स्केल में चार सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लो, ओके। और वो कंपास में भी वो चार सेंटीमीटर का डिस्टेंस ले लो, उसका चार पॉइंट यहाँ पर लो सी पर, और एक आर्क निकालो, एक आर्क निकालो, ठीक है। तो ऐसा एक आर्क निकालो, ठीक है। तो वो जो भी यहाँ जहाँ पर प्रिंसिपल एक्सिस को इंसर्टेड करेगा वो आपका पी है। अब आपने ये चार सेंटीमीटर का निकाला है ना, तो हमें पता है like centre of curvature and, uh, focal length होती है, ये भी बात याद रखो, फोकल लेंथ जो भी होती है it is half of the radius of curvature और सेंटर ऑफ कर्वेचर, ठीक है। तो वो रेडियस से हाफ होगी, तो इसका मतलब सी एंड पी का डिस्टेंस रेडियस ऑफ कर्वेचर है, तो एफ जो भी होगा वो हाफ पर होगा, मतलब कितने डिस्टेंस पर होगा, टू डिस्टेंस पर होगा, यहाँ पर टू सेंटीमीटर। आप फाइव का भी निकाल सकते हो, आप फोर का भी, मैं फोर क्यों बोल रहा हूँ क्योंकि टू टू के पार्ट यहाँ पर बन जाएंगे, ठीक है। बट वो विदाउट स्केल मत निकालो, नहीं तो आपकी डायग्राम गलत आ सकती है, ठीक है। अब देखो ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, ऑब्जेक्ट रखा है ऑब्जेक्ट एट इनफाइनाइट, और हमने पहले भी डिस्कस किया था जब भी ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट डिस्टेंस पर है, जब भी ऑब्जेक्ट इनफाइनाइट डिस्टेंस पर है तो उससे जो भी लाइट रे निकलेगी it should be parallel to the principal axis. तो आपको यहाँ पर सिंपली दो प्रिंसिपल एक्सिस को पैरेलल रेज निकालनी, निकालनी है, ओके। तो एक मैंने ये वाली निकाली, लेट्स से एक नीचे से निकालूंगा, ठीक है। तो ये दो इंसिडेंट रे है which are coming from that object. Object यहाँ पर है ही नहीं, वो इनफाइनाइट डिस्टेंस पर है। अब हमें पहला वाला रूल पता है, if the incident ray are parallel to the principal axis then the reflected ray will pass through a principal focus. चलो रिफ्लेक्टेड रे रे मैं निकालता हूँ यहाँ पर, चलो रेड कलर से निकालते, ये यहाँ से होगा रिफ्लेक्शन और वो पास होगी कहाँ से, ये पास होगी फोकस से, इसे थोड़ा सा और दिखाने में लगा था, ओके। और एक और इसका भी रिफ्लेक्शन होगा यहाँ पर, कहाँ पर बन रही है रे, हाँ ठीक है। तो ये दोनों हो गई आपकी क्या, रिफ्लेक्टेड रेज, ओके। इसका एरो मैंने ऑलरेडी यहाँ पर निकाला है, फिर भी यहाँ पर एरो दे देता हूँ। अब देखो मैंने कहा था इमेज कहाँ पर बनती है, where, uh, like wherever there is a interaction between reflected ray. तो यहाँ पर इंटरेक्शन कहाँ पर हो रहा है रिफ्लेक्टेड रेज का, एफ पर, एफ पॉइंट पर, ठीक है। तो सिंपली यहाँ पर आपको इमेज कहाँ पर मिल रही है, एफ पर, फोकस पर, ठीक है। तो मैं यहाँ पर सब लिखूंगा, पोजीशन ऑफ द ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, ऑब्जेक्ट एट इनफाइनाइट डिस्टेंस। अब इमेज की पोजीशन क्या है, इमेज एट फोकस। इमेज कहाँ पर मिली आपको, फोकस पर मिली। देन देखो पॉइंट साइज बहुत ही डिमिनिश मिली है, इमेज एट फोकस। देन इसकी साइज क्या है, डिमिनिश्ड, और पॉइंट साइज इमेज आपको मिली है यहाँ पर। देन वो मिरर के सामने इंटरेक्शन हुआ है, तो यहाँ पर आपको रियल वाली मिरर के सामने इन फ्रंट ऑफ जो भी इंटरेक्शन होगा और रियल में जो भी इंटरेक्शन होगा एक्चुअली वो वहां पर इंटरसेप्ट कर दिया, तो उसे हम कहेंगे रियल इमेज, ठीक है। एंड एक बात याद रखो, रियल इमेज हमेशा होती है इन्वर्टेड, यहाँ पर इन्वर्टेड नहीं मेंशन किया तो भी चलेगा, बट रियल एंड इन्वर्टेड एक याद ही रखो, ठीक है। चलो तो इमेज का कैरेक्टरिस्टिक्स क्या मिला देखो, इमेज मिली फोकस पर, पॉइंट साइज मिली, रियल मिली एंड इन्वर्टेड मिली आपको, ठीक है। ओके, आई होप आपको ये समझ में आया होगा। अब नेक्स्ट देखो क्या है, ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सी। ऑब्जेक्ट यहाँ पर हमने कहाँ पर लिखा है, बियॉन्ड सी, ये सेंटर ऑफ कर्वेचर है और ऑब्जेक्ट कहाँ पर है, पीछे है उसके, बियॉन्ड सी है, सी के पीछे रखा है। अब सिंपली यहाँ पर ना हम क्या करेंगे, उस चारों स्पेशल रेज में से कोई तो दो रेज निकालेंगे सिंपल वाली। पहले तो पैरेलल रे निकालेंगे, ओके। चलो यहाँ पर पैरेलल रे निकालते हैं इस पॉइंट से। हम्म। अब मुझे बताओ पैरेलल, जो भी पैरेलल रे है parallel to the principal axis, वो किसमें से पास होती है, it is passing through principal focus, principal focus से उसे पास करो, ठीक है। नेक्स्ट आपको कौन सी रे निकालनी है यहाँ पर, आप कोई भी निकाल सकते हो, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होती है वो भी निकाल सकते हो, जो लेट्स से, uh, प्रिंसिपल फोकस से पास करती है वो भी निकाल सकते हो। मैं तो आपको सजेस्ट करूँगा सेंटर ऑफ कर्वेचर से निकालती है, uh, लाइक निकलती है वही यहाँ पर ड्रॉ करो, और प्रिंसिपल फोकस से निकलती है वो भी ड्रॉ कर सकते हो। चलो प्रिंसिपल फोकस से निकलती है वो ड्रॉ करते हैं हम, ब्लू वन, इसे हम इंसिडेंट, और ये कहाँ से निकालनी है आपको, टिप ऑफ द ऑब्जेक्ट से, tip of the arrow. Object मतलब यहाँ पर एरो से आपको डिनोट करना है, ठीक है। अब इसका हम निकालते हैं रिफ्लेक्शन। मैं रिफ्लेक्शन रेड से, हाँ, अब हमें पता है अगर वो प्रिंसिपल फोकस से पास होती है इंसिडेंट रे तो उसका रिफ्लेक्शन होता है कहाँ से, और उसका रिफ्लेक्शन होता है पैरेलल। तो ये दो रिफ्लेक्टेड रेज है, ये दो incident ray first, okay, and these are what reflection. अब पैरेलल है तो फोकस से पास होगी, अब वो फोकस से आ रही है तो पैरेलल ही जाएगी। और कहाँ पर इंटरेक्शन हो रहा है देखो, इंटरेक्शन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो यही आपका है इमेज का पोजीशन, तो यहाँ पर आपको इमेज मिलेगी। चलो वहाँ पर इमेज बनाएँगे। अब देखो इंटरेक्शन जो भी पॉइंट है वो उसका हेड पॉइंट है, क्योंकि हेड पॉइंट से दो रेज निकल रही है ना, तो वो उसका हेड पॉइंट है। तो ये आपकी बनी इमेज, ठीक है। एक काम करते हैं, हम इमेज को नेमिंग भी करते हैं, इसका नाम है ए बी। तो ये जो, जो भी इमेज मिले ये बनेगी लेट से A dash B dash, A dash B dash. Okay, I hope ये प्रीटी क्लियर है सबको। अगर क्लियर नहीं है तो बार बार देखो क्या क्या किया है, मैं फिर से एक्सप्लेन कर रहा हूँ। पहले हमें एक पैरेलल निकालनी है, वो प्रिंसिपल फोकस से पास होगी, एक फोकस से जो भी जा रही है वो पैरेलल ही जाएगी, और जहाँ पर इंटरेक्शन होगा वहाँ पर आपको मिलेगी इमेज। इंटरेक्शन जो भी पॉइंट है वो उसका हेड पॉइंट है, ठीक है। जो भी लाइट रेज निकालनी है आपको हेड से निकालनी है, आपको बाहर का ही से सब करना है, ठीक है। चलो अब नेक्स्ट, चलो इसका हम स्पेसिफिकेशन लिखते हैं। इमेज कहाँ पर मिली, इमेज एट, एट नहीं बिटवीन मिली है, कहाँ पर, और ये हम सब चेक करेंगे, आप भी अभी अभी चेक कर सकते हो उस टेबल से।
Between C and F. Then देखो रियल है मतलब, और डिमिनिश भी है। ओके, साइज देखो ये कितनी साइज है, ए बी की और ए डैश बी डैश की साइज थोड़ी सी कम हुई आपको दिख रही है, तो डिमिनिश्ड, डिमिनिश मतलब थोड़ी सी कम size, small in size. Then वो है रियल क्योंकि in front of the mirror है, एंड एज वेल एज नीचे भी है, प्रिंसिपल एक्सिस को नीचे है। ये आपका जो भी ग्रीन लाइन दिख रही है which is passing through C F and P is principal axis, so real and inverted. तो एक काम करते हैं हम ना, ये चेक करते हैं हम्म, उस टेबल में से। तो देखो जब भी ऑब्जेक्ट यहाँ पर इनफाइनाइट डिस्टेंस पर था तब आपको मिली फोकस पर, और वो हाईली डिमिनिश मतलब पॉइंट साइज है एंड रियल एंड इन्वर्टेड है। अब अभी हमने निकाला बियॉन्ड सी, वो मिली एफ एंड सी के बीच में, वो भी डिमिनिश है and then real and inverted है। क्लियर? ओके चलो अब नेक्स्ट। अब आप ना पूरा सब बाद में चेक कर सकते हो, अभी आप अच्छे से ड्रॉ करो, ठीक है। नेक्स्ट टू पोजीशन देखो, object at C, exactly centre of curvature पर ऑब्जेक्ट है, तो एक काम करो दोनों एक पैरेलल निकालो, ठीक है। और पैरेलल कहाँ से जाएगी? पैरेलल जाएगी प्रिंसिपल फोकस से, तो उसको पास करो प्रिंसिपल फोकस से। Red one is what reflected यहाँ पर, इसको पास करो प्रिंसिपल फोकस से। नेक्स्ट, नेक्स्ट निकालो जो प्रिंसिपल फोकस से पास होगी। नेक्स्ट हम प्रिंसिपल फोकस से पास करते हैं। चलो ये रहा हेड पॉइंट, ये रहा प्रिंसिपल फोकस, और यहाँ पर अब उसका रिफ्लेक्शन निकालो, उसका रिफ्लेक्शन जाएगा पैरेलल, ये रहा उसका रिफ्लेक्शन, ये जाएगा यहाँ पर पैरेलल, ठीक है। अब यहाँ पर कहाँ मिला आपको? ये रहा, ये रहा इंटरसेक्शन पॉइंट। ओके, मैं सी को थोड़ा सा बगल में लिखता हूँ। तो देखो यहाँ पर इमेज कहाँ पर बनी है, इमेज बनी है, इमेज बनी है एग्जैक्ट ऑन सी। ओके, तो वो आपको सी पर मिली है एंड सेम साइज की इमेज मिली है। ये थोड़ा सा अच्छे से करता हूँ, ठीक है। तो इमेज यहाँ पर एग्जैक्टली मिली है कहाँ पर, सी पर, और सेम साइज की इमेज मिली है, ठीक है। तो यहाँ पर भी नेमिंग करते हैं, ये है आपका ए, ये है आपका बी, तो ये, ये पॉइंट होगा ए डैश और ये पॉइंट होगा बी डैश। एरो देते हैं अच्छे से, ये आपका इंसिडेंट रे, ये सब अच्छे से करोगे तभी आपको अच्छा मार्क मिलेंगे। ओके, चलो स्पेसिफिकेशन लिखो, इमेज कहाँ मिली, image at C, centre of curvature, then same size की इमेज मिली है, सेम साइज, देन, uh, रियल है क्योंकि मिरर के सामने है, एंड इन्वर्टेड। फाइन, ओके चलो अब नेक्स्ट देखो, object is in between C. Okay, ये सब आप चेक कर सकते हो टेबल से। अब यहाँ पर देखो object is in between C, C and F में ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट को ऑलरेडी रखा है, पहला वाला हम पैरेलल रे पास करेंगे, ठीक है, तो सबको पता है पैरेलल रे पास होता है प्रिंसिपल फोकस से, तो इसे पास करो प्रिंसिपल फोकस से, एंड देन एक पास करो प्रिंसिपल फोकस से। इंसिडेंट रे ब्लू कलर की है, यहाँ पर पास करते हैं प्रिंसिपल फोकस से। अब इसका रिफ्लेक्शन होगा पैरेलल, इसको पहले पैरेलल निकालते हैं फिर उसको एक्सटेंड करते हैं। हम्म, ठीक है, तो अब देखो यहाँ पर कहाँ पर इंटरसेक्शन हुआ है, यहाँ पर, ये यहाँ पर इंटरसेक्शन हुआ है। ठीक है, तो चलो इंटरसेक्शन पॉइंट मतलब उस ऑब्जेक्ट का हेड पॉइंट है, तो वहाँ पर ऑब्जेक्ट बनाओ। चलो सीधा करते थोड़ा उससे, ये बना हमारा ऑब्जेक्ट, सॉरी इमेज। ठीक है, ये वाला ऑब्जेक्ट है ए बी। ऑब्जेक्ट को भी आपको अच्छे से नेमिंग करना है। और ये हुआ आपका ए डैश और ये बी डैश। तो यहाँ पर देखो एनलार्ज हुई है, साइज बड़ी है। ठीक है, तो कैरेक्टरिस्टिक्स लिखो यहाँ पर, image is beyond, image is form beyond C, C के पीछे बनी है, सेंटर ऑफ कर्वेचर के पीछे। अगर आप ऑब्जेक्ट सी एंड एफ के बीच में रखोगे तो उसकी इमेज पीछे बनेगी, सी के पीछे। देन वो एनलार्ज है, देन रियल है एंड इन्वर्टेड। ठीक है, ओके, चलो अब नेक्स्ट टू पोजीशंस आप ना पॉज करके अच्छे से ड्रॉ कर सकते हो, फिर बाद में आगे बढ़ो। अब ऑब्जेक्ट कहाँ पर एग्जैक्टली एट एफ है, तो एक काम करते हैं, अब पैरेलल ड्रॉ करेंगे तो वो फोकस से पास होगा, राइट। फिर दूसरा पैरेलल तो ऑप्शन नहीं है, तो एक काम करते हैं हम एक पास करते हैं पैरेलल, क्योंकि हमारे पास चार है ना, चार में से दो कोई तो यूज कर सकते हैं हम। एक पास करते हैं पैरेलल, एक काम करते हैं, पहले वाले डायग्राम को हमने एरो नहीं दिए थे, एरो अच्छे से देते पहले। ये इंसिडेंट का, ये रिफ्लेक्शन का एरो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जब इंजीनियरिंग में जाओगे ना तो ये इनमें बहुत कुछ होता है, एरो के ऊपर मार्क्स होते हैं एक्चुअली। ठीक है, अब इसका रिफ्लेक्शन हमें पता है, इसका रिफ्लेक्शन होगा कहाँ से, इसका रिफ्लेक्शन होता है प्रिंसिपल फोकस से, तो इसे रिफ्लेक्ट करो प्रिंसिपल फोकस से। और एक दूसरी निकालो <clears throat> सेंटर ऑफ कर्वेचर की भी है, जो सेंटर ऑफ कर्वेचर में से ही जाएगी। तो एक काम करते हैं हम, ये रहा सेंटर ऑफ कर्वेचर एक्चुअली, ये पैरेलल दिखने, ठीक है रुको, सेंटर ऑफ कर्वेचर पीछे है बट एक्चुअली वो रे है ना वो ऐसे जाएगी। पहले आपको वो ट्रेस आउट करना है, ऐसे आपको नहीं आएगा, ठीक है। फिर आपको उसका रिफ्लेक्शन उसमें से ही निकालना है। काम करता हूँ मैं, सिर्फ लाइन निकालता हूँ यहाँ पर। अपना एक सिंपल सी लाइन वहाँ से निकालो जो दोनों में से, दोनों पॉइंट में से जा रही है, ठीक है। ये वाली मैंने थोड़ा कलरफुल रखने के लिए ये ऐसा किया है, इससे थोड़ा सा इसके डायरेक्शन में लाते हैं। ओके, तो हमें पता है अगर वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से पास होगी तो वो सेंटर ऑफ कर्वेचर से ही बाहर निकलेगी, ठीक है। तो आपको एक ही लाइन निकालनी है, ये एक ही लाइन मैंने दो कलर में निकाली, बट आपको ये एक ही लाइन ऐसे ड्रॉ करनी है, ठीक है। तो ये हुआ उसका इंसिडेंट रे, फिर वो रिटर्न बैक आएगी उसी में से, हम्म, उसी, अ, पाथ को वो फॉलो करेगी, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये दो पैरेलल लाइंस मिल रही है, तो अब हमें पता है पैरेलल लाइन, लाइंस कहाँ पर मीट होती है, it meets at infinite distance, वो इन्फिनिटी डिस्टेंस पर मीट होती है, तो वहाँ पर जाके मिलती है। तो इसका मतलब आपको यहाँ पर ऑब्जेक्ट कहाँ पर मिलेगा, इनफाइनाइट डिस्टेंस पर, ठीक है। ऑब्जेक्ट यहाँ पर आपको मिलेगा infinite distance, object is at, sorry not object, it's not image, object तो यहाँ पर है फोकस पर, इमेज आपको इनफाइनाइट डिस्टेंस पर मिलेगी, इन्फिनिटी। देन देखो नीचे जा रही है, इन्वर्टेड होगी, और इन्वर्टेड रियल भी होती है, in front of the mirror भी है। और हमें पता है इनफाइनाइट डिस्टेंस पर अगर ऑब्जेक्ट है, बहुत दूर है, तो वो ऑब्जेक्ट बहुत लार्ज होता है, okay, highly like magnified, okay, enlarge, you can just write enlarge. Then real भी है एंड इन्वर्टेड भी, ठीक है, fine. Okay, now last position, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि एक लाइक एक अकेली ये पोजीशन है जहाँ पर आपको वर्चुअल एंड इरेक्ट इमेज मिलेगी Concave Mirror में, ठीक है। तो यहाँ पर कौन सी पोजीशन है जहाँ पर ऑब्जेक्ट रखा होता है in between F and P, object is in between F and P, ठीक है। तो चलो एक पास करते हैं हम पहले पैरेलल, और पैरेलल का रिफ्लेक्शन होगा कहाँ से, पैरेलल का भैया रिफ्लेक्शन जाएगा फोकस से, और दूसरी वही सेंटर ऑफ कर्वेचर से निकालते हैं। अब मैं ना यहाँ पर एक ही लाइन निकालूँगा, इसे यहाँ पर रखते हैं और ये वाला हमारा अब इसे बढ़ाता हूँ, एक ही ऐसे लाइन निकालनी है, ठीक है, समझ में आपको। अब देखो इसमें क्या हो रहा है, इसमें जो भी in front of the mirror light है और रिफ्लेक्शन हो रहा है ना, वो रिफ्लेक्टेड लाइट है अपने आप से दूर जाइए, ना कि वो पैरेलल है, ना कि वो पास आ रही है, वो दूर जा रही है। अब जब भी दूर जाएगी तो वो कहीं पर भी नहीं मिलेगी, ठीक है। तो इसका मतलब वो कहीं तो पीछे उसका इंटरेक्शन हो रहा है। तो हम अब ना हम लाइक इन रेज को पीछे एक्सटेंड करेंगे ना, तो वहां पर आपको उसका इंटरसेक्शन पॉइंट मिलेगा, बट पीछे जो भी आपको एक्सटेंड करना है ना, वो आपको डॉटेड लाइन से एक्सटेंड करना है, ठीक है। मैं ब्लैक कलर से दिखाता हूँ वो। हम्म? तो पहले हम जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से रे जा रही थी उसे एक्सटेंड करेंगे। चलो उसी लाइन में एक्सटेंड करना है अच्छे से, थोड़ा दूर एक्सटेंड किया तो भी चलेगा, चेक करो वो अच्छे से, ठीक है। नेक्स्ट वन, अब ये फोकस में से जा रही है तो उसे एक्सटेंड करेंगे, वो भी आपको कैसे एक्सटेंड करना है, डॉटेड से। थोड़ा सा आई थिंक ऐसे है, ठीक है। तो अब देखो इसका इंटरसेक्शन कहाँ हुआ है, इसका इंटरसेक्शन हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। तो इसका मत-, इसका मतलब आपको यहाँ पर, यहाँ पर इमेज मिली है, ए बी, ये यहाँ पर भी नाम देता हूँ ए बी, ठीक है। चलो तो निकालते हैं यहाँ पर ये इंटरसेक्शन मतलब हेड पॉइंट, फिर उसे लाते हैं प्रिंसिपल एक्सिस तक। ये मिला आपको image A dash B dash, ठीक है। तो अब इसके कैरेक्टरिस्टिक्स देखो, ये तो पीछे बनी है तो ये होगी वर्चुअल, ये, अ, साइज भी उसकी बड़ी है, एनलार्ज है, एंड सेकेंडली वो अबाउट द प्रिंसिपल एक्सिस भी है, तो इसका मतलब इरेक्ट है। तो इमेज और image form beyond mirror, then virtual इसे कहते हैं, देन इरेक्ट है एंड एनलार्ज भी है, ठीक है। तो ये सब पोजीशन याद रखो, उसकी रे डायग्राम भी आपको अच्छे से आनी चाहिए, क्योंकि न्यूमेरिकल बेस्ड रे डायग्राम आपको बनानी होती है, न्यूमेरिकल सॉल्व करके वहां पर आइडेंटिफाई करना होता है कि ऑब्जेक्ट कहाँ पर एग्जैक्टली, फिर उसकी रे डायग्राम ये रूल फॉलो करके आपको यहाँ पर बनाना है, ठीक है। यहाँ पर ये लाइन कैसे आ गई, ठीक है। आई होप ये सब आपको समझ में आया है अच्छे से। अगर नहीं भी आया तो थोड़ा सा धीरे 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 भी देख सकते हो, एक एक पहले ड्रॉ करो, पहले देखो कैसे क्या कर, करना है, फिर आप खुद से ड्रॉ करो, यू विल गेट इट, आपको अच्छे से आ जाएगा वो, ठीक है। एरो नेमिंग सब अच्छे से दे दो, डॉटेड लाइन पीछे अगर है तो वो डॉटेड लाइन से निकालो। चलो तो हम नेक्स्ट क्लास में ना, अ, image formation for the convex type of mirror है ना वो पढ़ेंगे, फिर हम पढ़ेंगे, अ, like those uses and application of concave and convex mirror, ठीक है। फिर बाद में हम नेक्स्ट पार्ट लेंगे। तब तक धन्यवाद, बाय बाय, कीप लर्निंग।